हेलो राम राम जी सभी को और इस किचन व्लोग में आप सब का स्वागत है कैसे हो आप सब आज हम आपको बना के दिखा रहे हैं मिक्स दाल इसके लिए मैंने एक टोरी दाल ले लिए हैं दो टमाटर लिए हैं दो प्याज लिए हैं चार पांच कली लस्टन के लिए हैं और दो तीन हरी मिर्च ली हैं चलिए आज आपको बना के दिखाते हैं मिक्स दाल बहुत अच्छे और सवादिश्ट और पोस्टिक होती है वही प्रोटीन से बरपूर यह देखिए दाल को मैंने भिगो दिया था लगबगादा घंटा अ अब कुकर में डाल देंगे और दो गिलास पाणच बानी डाला मैंने इसके अंदर देखिए ठोड़ा सा पानी और डालूँजेस नमक डाल दिया है हल्दी डाल दिயफ थज़िए लाल मिर्च अंधा यह मैंने हरी मिर्च सुखा के उनको प्रीश रखा इसलिए थोड़ा कलर ऐसे आ रहा है इनको अब इनको इलाके उपर को टक्के पांच सीटी लगवाएंगे यह देखिए प्याज तमाटर को चोप कर लिया मैंने चोपर में दाल हमारी बन गई है अब इसमें चोप लगाएंगे यह तीन चार्चम मच देशी गी ले लिया है मैंने गी में फूत अच्छी दाल बनती है यह जीरा डाल दिया है यह गरम हो गया था थोड़ी सी हींग डाल दिया अब प्याज डालेंगे जीरा थोड़ा सा बराउन होने के बाद देखिए प्याज डाल दिये हैं अब प्याज को ब्राउन होने तक बूनेंगे अब ते में दो तिन बार तो डाल को जुरूर खाना चाहिए क्योंकि इसमें प्रोटीन भी होता है देखिए प्याज हमारे ब्राउन होने लगी है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेर सस्क्राइब कर देना कोमेंट कर देना देखिए प्याज ब्राउन हो गई है अब इसमें टमाटर डालेंगे मैंने लस्चन और मिरच इसको भी इसी में चोप कर लिया था टमाटर के अंदर अब इसमें थोड़े मसाले डालेंगे ये दन्य पाउडर डाल दिया है बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला डाला है मैं आपको बहुत ही सिंपल और कम मसाले वाली सब्जी बना के दिखाती हूं क्योंकि रोज रोज ज्याद मसाले की भी निखाई जाती कभी कबार तो चल जाता है अब टमाटर के मसाले को थोड़ा सा भूनेंगे तीन-चार मिनट के लिए देखिए टमाटर भी पक गए है एक बार फिर बोल रही हूं वी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करो अब इसके अंदर डाल डालेंगे मिक्स कर लेंगे अब चार पाच मिन्ट के लिए उबाल लगाएंगे देखिए कितनी अच्छी बनी है दाल हमारी अब इस पर एक दो बाल लगवाएंगे देखिए अब इसको एक बावल में निकाल देंगे अब लगवाएंगे अब लगवाएंगे अब लगवाएंगे